मुजफ्फरनगर के थाना मीरापुर क्षेत्र में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ का मामला सामने आया है, जिसमें गोली लगने से पच्चीस हजार का इनामी डकैत चांद उर्फ चंदू बंजारा घायल हो गया है। पुलिस ने घायल बदमाश को इलाज के लिए हॉस्पिटल में भर्ती कराया है। घायल बदमाश के कब्जे से एक बाइक, तमंचा और कारतूस बरामद किए गए हैं। बताया जा रहा है कि मुखबिर से सूचना मिली थी कि संबलहेड़ा गंग नहर की पटरी से बाइक पर सवार होकर दो बदमाश किसी वारदात को अंजाम देने जा रहे हैं। इस, इसी सूचना के आधार पर पुलिस ने संबलहेड़ा नहर पुल पर चेकिंग अभियान शुरू कर दिया। इसी दौरान बाइक पर सवार होकर दो संदिग्ध पुलिस को आते नजर आए, जिन्हें पुलिस ने रोका तो उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। इसके बाद पुलिस ने भी जवाबी फायरिंग की, जिसमें बदमाश चांद घायल हो गया, जबकि उसका दूसरा साथी मौके से फरार हो गया।
मीरापुर पुलिस द्वारा संभलहेड़ा नहर पुल पे जो है चेकिंग की जा रही थी। इतने में दो व्यक्ति संदिग्ध मोटरसाइकिल पे आते हुए दिखाई दिए। उनको रुकने का इशारा किया गया। उन्होंने पुलिस को देखते ही जान से मारने के लिए से फायर कर दिया। पुलिस ने जो अदम्य साहस का परिचय देते हुए एक जवाबी कार्रवाई में एक एक बदमाश घायल हुआ। उसका आपराधिक इतिहास पता किया गया तो उस पर लंबा चौड़ा आपराधिक इतिहास है। लगभग दो दर्जन मुकदमे हैं उस पर, अंतर राज्यीय मुकदमे हैं और ये लूट और डकैती के मुकदमे हैं और ये मुजफ्फरनगर एस एस पी महोदय के द्वारा जो इनाम घोषित किया गया था, इस पर पच्चीस हज़ार का इनामिया भी है। इसके पास से एक तमंचा बरामद हुआ है, एक बिना नंबर प्लेट की गाड़ी बरामद हुई है और दो कारतूस बरामद हुए, एक खोखा कारतूस बरामद हुआ है।
सर, क्या इसका और कोई साथी भी है?
हाँ, इसका एक साथी फरार हो गया है, उसकी तलाश जारी है।